Hello YouTube and welcome back to my channel Realistic Gains जहां हम बात करते हैं realistic and long lasting gains के बारे में। सो, आज मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी और एक बहुत ही healthy oatmeal breakfast recipe जो कि मैं खाता हूं। मैं चाहता हूं आप भी खाएं और इसके सारे बेनिफिट्स उठाएं। ये बहुत हेल्थी एंड बहुत full of nutrition and easy to make and daily life में रोज़ खाने के लिए टेस्टी। तो मैं आपके साथ इसको शेयर करना चाहूँगा और मैं सबसे पहले आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डलते हैं, देन फिर हम देखेंगे पूरी recipe.
सो गाइज़, ये हैं चारों बेसिक इंग्रेडिएंट्स इस recipe के, इस oatmeal recipe के। तो मैं फटाफट आपको बता देता हूँ कि ये कौन कौन से चार हैं। सबसे पहले हमारे पास ओट्स, क्विकर ओट्स मेरे फेवरेट, मैं हमेशा यही खाता हूँ, बढ़िया, ट्राइड एंड टेस्टेड। पिंटोला का पीनट बटर, ये ऑल नेचुरल फ्लेवर है, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। डाबर हनी एंड uh, ये हमारे नट्स, ये है पंद्रह बादाम, पंद्रह किशमिश और छः से सात अखरोट, जिनको मैंने फाइनली चॉप कर दिया है बादामों को, और इनको मैंने तोड़ दिया जितना तोड़ सकता हूँ। तो ये था क्विक रिव्यू हमारे चारों इंग्रेडिएंट्स का। Now let's get into the kitchen and देखते हैं इनको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करेंगे हमारी recipe, जिसमें हम सबसे पहले लेंगे ये 50 ग्राम्स ऑफ ओट्स। ये अप्रॉक्सीमेटली 50 ग्राम्स है, मेरा ये स्कूप है, इससे लेता हूँ मैं, आप आधा कप ले सकते हैं। 50 ग्राम्स ऑफ ओट्स एंड इसके साथ हम लेंगे वन कप ऑफ मिल्क। ये वन कप है अप्रॉक्सीमेट, थोड़ा ज़्यादा ही है, शिट, ये मेरे साथ हमेशा होता है तो आप समझ ही सकते हैं। तो one cup of milk and यहाँ मैंने लिया है थोड़ा सा पानी, आधे कप से थोड़ा कम। तो इसको लीजिए, इन तीनों को एक बार मिला दीजिए एंड फिर एक स्पून लेके इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए गैस पे चढ़ाने से पहले ही, ताकि चंक्स ना बने ओट्स के और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा मिक्स करना है इसको। यहाँ हमने हमारे ओट्स गैस पे चढ़ा दिए हैं और ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि गैस की फ्लेम मैं हमेशा लो टू मीडियम रखता हूँ, कम ही रखता हूँ, ताकि खाना अपने न्यूट्रिएंट्स को लूज़ ना करे और स्लो हीट पे कुक करना अच्छा रहता है। ज़्यादातर लोग, ज़्यादातर साइंटिस्ट यही कहते हैं। तो अब इसके बाद हम देखेंगे कि इसमें क्या क्या डालना है। सो, इसमें सबसे पहले मैं ऐड कर रहा हूँ एक चम्मच पीनट बटर, जो कि मैं फुल स्कूप यूज़ करता हूँ। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने गंद बहुत मचा दिया है जो मुझे अब साफ़ करना पड़ेगा। ये मेरे साथ रोज़ होता है, मैं पहले भी कह रहा था। यहाँ पे ले रहा हूँ एक चम्मच हनी, तो एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा ही ले लेता हूँ मैं। तो ये मेरा तरीका है हनी निकाल के इसमें डालने का। एंड अब हमारे पास दो दो हथियार हो गए हैं <laughs> जिससे हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। सॉरी, मैं आपको दिखाता हूँ इसको कितना पकाना है हमने। तो इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए ताकि आपका पीनट बटर अच्छे से मिक्स हो जाए। पीनट बटर भी जम जाता है कई बार साइड्स में या इसके चंक्स बन जाते हैं, तो ऐसा ना कीजिए, इसको मिक्स अच्छे से कर लीजिए। तो फाइनली गाइस, अब हम इसमें डालेंगे हमारे ड्राई फ्रूट्स। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स जाएंगे सीधे अंदर। ड्राई फ्रूट्स को इसमें डाल के एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो आप जैसे आप बनाएंगे तो आप भी नोटिस करेंगे कि ये धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी बढ़ती जा रही है और ये और गाढ़ा होता जा रहा है। तो यही चाहिए हमें, एक थोड़ा गाढ़ा बट थोड़ा सा लिक्विड ही, ताकि टेस्ट अच्छा आए और गले से नीचे जाए। सो अब हो गई है इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट, और अब इसमें हल्का सा उबाल भी आने लग गया है। और अब टाइम है गैस को बंद कर देने का। तो यहाँ हमने गैस कर दिया बंद और हमारा oatmeal है तैयार। बिल्कुल मस्त बना है ये, जिसको बोलते हैं कि बिल्कुल खाने लायक, टेस्टी और न्यूट्रिशन से भरा। तो इसको थोड़ी देर ठंडा होने दीजिए, एटलीस्ट इसको कम से कम पंद्रह मिनट ठंडा होने दीजिए, उसके बाद इसको खाइए।
सो गाइज, ये था हमारा आज का वीडियो, एक हेल्दी oatmeal breakfast वाला। सो आई होप आप सबको ये बहुत पसंद आया होगा एंड आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा इससे। एंड uh, मैं जस्ट ये बोलना चाहूँगा कि इसमें जो जो चीज़ें मैंने यूज़ करी हैं वो सारी काफ़ी हेल्दी हैं। प्लस आप अपने वेट लॉस का अगर आपका गोल है तो पीनट बटर कम कीजिए, जैसे मैंने बताया क्वांटिटी शुरू में कम रखिए, थोड़ा हनी भी कम डाल लीजिए अगर आपको कैलोरीज कम करनी है तो। तो आप थोड़ा उसको चेंज कर सकते हैं, बट बेसिकली ये रेसिपी बहुत टेस्टी है, अच्छी है, रोज़ खाने वाली है और रियलिस्टिक है, जैसे इस चैनल पे सारी वीडियोस होती हैं। So thank you so much for watching my channel. अगर आपको ये अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, आगे ऐसे वीडियोस बहुत आएंगे। So thank you so much and bye bye.